अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। आज आप लोगों के लिए बहुत ही टेस्टी biryani hyderabadi chicken biryani लेकर आई हूँ। तो उसके लिए हमने वन के जी चिकन को अच्छे से धुल के छन्ने में रख दिया था, इसका पानी अच्छे से निकल गया है। तो इसमें हम डाल देंगे three spoon ginger garlic paste है, और इसमें ये पाँच छः कड़ी पत्ते हैं, इनकी भी टेस्ट और खुशबू बहुत अच्छी आती है बिरयानी में। तो बड़े बड़े पत्ते थे तो मैंने कैंची से थोड़ा सा उसको कतर दिया है। और पाँच छः मिर्चें मैंने कट करके डाल रही हूँ है। तो ये कट कर मिर्चें जो डालते हैं ना, इसका टेस्ट और फ्लेवर बड़ा अच्छा आता है। और नमक डाल देंगे, छोटा सा चम्मच है इसलिए मैंने दो चम्मच डाला है, बाद में फिर और टेस्ट करके डाल देंगे। और लाल मिर्च पाउडर दो चम्मच मैंने डाला है, क्योंकि बिरयानी स्पाइसी ही बनाना है थोड़ा, तभी अच्छी लगती है। हल्दी पाउडर भी डाल दिया है, थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल दिया है। अब सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैरिनेट करके आप चाहें तो ओवरनाइट रख सकते हैं, जितना ज़्यादा देर आप रखेंगे उतना ही ज़्यादा बिरयानी अच्छी बनेगी। तो इसमें वन टेबल स्पून मैंने धनिया पाउडर डाला है और एक प्याली मैंने दही डाल दिया है। दही हमारी वज़न से अगर ली जाए ना तो 200 ग्राम से ज़्यादा है। खैर hyderabadi बिरयानी में तो दही बहुत ज़्यादा डाली जाती है, आप चाहें तो और ज़्यादा क्वांटिटी में डाल सकते हैं, लेकिन मेरे घर में बहुत ज़्यादा खट्टी बिरयानी नहीं पसंद करते, इसलिए मैंने कम डाली है। यह है बिरिस्ता जो कि हमने पहले ही बना के रख लिया था, तो बिरिस्ता भी इसमें दो मुट्ठी मैं ऐड कर दूँगी। इसको जब तक हाथों से न मसलो तो हाथों से न मिलाओ ना, जब तक मैरिनेशन अच्छे से नहीं होता है। तो इसीलिए मैंने हाथ लगा दिया, चम्मच को पोंछ पाछ के साइड में रख दिया है। और इसमें अब मैं ये पुदीना और हरा धनिया मैंने लिया है, उसको भी बारीक बारीक कट करके डाल दूँगी। आप चाहें तो पुदीना का पत्ता ऐसे भी डाल सकते हैं। और आधा नींबू मैं इसमें डालूँगी चिकन में मैरिनेशन में, और आधा लेमन मैं चावल पकाते वक्त डाल दूँगी। सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको कवर करके मैं रख दूँगी। अब दो घंटे के बाद फिर बनाएंगे हम। मैंने तीन लीटर पानी भगोने में लिया है और इसमें लिया है एक चम्मच ज़ीरा है, दो बादियान फूल है, दो तीन तेज़पत्ता है, तीन से चार इलायची है, थोड़ी सी जावित्री, दो बड़ी इलायची, थोड़ी सी काली मिर्च है और एक टुकड़ा जायफल का है। सबको हम पानी में ऐड कर देंगे और इसमें हम डाल देंगे पुदीना और धनिया कटे हुए।
तीन हरी मिर्च भी हमने डाल दी है, क्योंकि चावल में भी थोड़ा सा तीखापन आ जाता है इस तरह से। और इसमें लेमन भी हम उसका जूस भी ऐड कर देंगे। देखिए बहुत ही ज़्यादा जूसी लेमू आ रहा है आजकल, इसीलिए मैंने एक ही डाला है। और ये कड़ी पत्ता भी डाल देंगे इसमें। नमक हमने इसमें ज़्यादा ही डालना है क्योंकि पानी बॉयल होगा, फिर चावल उसमें पकेगा, फिर उसका पानी हम निथार लेंगे। तो मैंने चार से पाँच चम्मच नमक डाल दिया है। छोटा सा चम्मच है मेरा, इसीलिए मैंने चार पाँच डाला। अगर आपका बड़ा चम्मच है तो आप दो तीन चम्मच डालिएगा। तो देखिए इसमें ऑयल मैं डाल दे रही हूँ और इसको ढक के हम उबलने के लिए छोड़ दिया था हमने। तो देखिए उबलने लगा। तो अब इसमें हम चावल धुल के, एक किलो चावल मैंने धुल के रख दिया था बासमती राइस, अब उसको ऐड कर दे रही हूँ। अब इस चावल को हमें सेवेंटी फाइव या एटी परसेंट तक ही पकाना है, क्योंकि इसको जब हम दम पे रखेंगे ना तो बाकी का उसमें पक जाएगा चावल। तो देखिए चावल मेरा बस एक बॉयल अच्छे से आया है, तो समझ लो चावल हमारा पहले से भीगा हुआ था। तो ये तकरीबन करीब करीब बस उतना ही है कि बस हम गैस को अब बंद कर दें और चावल को पानी से अलहदा कर दें। तो ये देखें एक छन्नी में मैं इस तरह से चावल निकाल लूँगी। सारे चावल का पानी अच्छे से हमें निकाल लेना है। और ये बहुत ही मैटर करता है बिरयानी में चावल अच्छा रहे, यानी बासमती राइस से ही बिरयानी बनाएं। ऐसे तो मसाला वगैरह भी सब कुछ, नमक मिर्च सब कुछ बराबर रहेगा तो ही टेस्ट आता है, लेकिन चावल बहुत बड़ा रोल अदा करता है अच्छी बिरयानी होने में, मुझे जहाँ तक अंदाज़ा है। तो चावल आप बिरयानी बनाएं ना तो लंबा वाला ही लें, खुशबू वाला चावल लें, तो आपकी बिरयानी बहुत अच्छी बनेगी। तो ये लीजिए मैंने एक भगोना रखा है, उसमें ऑयल डाल दूँगी। अब इसमें हम अपना चावल तो हमारा बॉयल हो ही चुका है, उसको निकाल के हमने रख लिया है। अब इसमें तेज़पत्ता, बादियान फूल, दालचीनी और इलायची डाल के मैंने प्याज डाल दी है। बड़े साइज़ के एक प्याज मैंने डाली है, क्योंकि बिरिस्ता हमने बनाया है ना, उसमें भी हमने बिरिस्ता डाला है और बाकी बिरयानी के तय बिछाएंगे उसमें भी डालेंगे। तो ये गोश्त को मैंने ये भूल गई थी मैं, वीडियो स्किप हो गया, मैंने इसको थोड़ा सा धुआं भी दे दिया है, इससे फ्लेवर बड़ा अच्छा आता है।
तो चलो प्याज लाल हो गई है तो अब हम उसमें ऊपर से बस यूँ ही गोश्त जो हमारा चिकन है मैरिनेट, इसको हम अच्छे से चला देंगे और फिर पूरी तरफ एक तह अच्छे से लगा देंगे। थोड़ा सा पानी भी इसमें ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करेंगे, जैसे आधा गिलास तक का पानी हम डालेंगे, क्योंकि अभी ये जो देखिए गोश्त चिकन है इसमें भी पानी छोड़ेगा, उतने में ही दम पे हमारे बिरयानी बहुत अच्छे से स्टीम हो जाएगी। अब चावल की एक तह हम लगा देंगे, उबला हुआ जो हमारा चावल है। और ये हमारा देखिए शाही बिरयानी मसाला है, इसको थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे, इससे बड़ी अच्छा सा टेस्ट आता है बिरयानी में। चावल में इसकी खुशबू रच बस जाती है, बस समझ लें। आप चाहे होममेड बिरयानी मसाला हो तो वो भी डाल सकते हैं, मेरे पास इस वक्त नहीं था, मैं ज़्यादातर अपना घर का ही यूज़ करती हूँ। और टमाटर के स्लाइसेस भी इसके ऊपर हम रख देंगे चार पाँच, और बिरिस्ता भी डाल देंगे, और पुदीना और धनिया भी इसके ऊपर हम स्प्रिंकल कर देंगे। इसके ऊपर फिर से बाकी के जितने चावल बचे हैं ना, सारे चावल हम डाल देंगे और बहुत अच्छे से फैला देंगे। और इसके ऊपर भी फिर उसी तरह अप्लाई करेंगे बिरिस्ता और ये टमाटर। और कलर हमने दो कलर हमने डाला है, डार्क वाला भी लाइट वाला भी, जो ऑरेंज कलर आता है येलो कलर आता है, दोनों हमने डाला है, लेकिन बहुत कम कम डाला है, थोड़ा थोड़ा ही डाला है, क्योंकि कलर हमें ज़्यादा नहीं पसंद है। अगर आप लोगों को अच्छा लगता है आप लोग और डाल लीजिएगा ज़्यादा। देखिए मसाला भी इसके ऊपर जो बिरयानी मसाला था ना बाकी का, वो भी हमने इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिया है। और हरी मिर्चों को बीच में से ऐसे फाड़ फाड़ के वो भी डाल दिया हमने, थोड़ा सा इससे बड़ा अच्छा सा टेस्ट आएगा। और थोड़ा धनिया पुदीना जो कुछ भी बचा था सारा वो इसके ऊपर ही हमने अप्लाई कर दिया है। और इसको हमने सिल्वर फॉइल से बहुत अच्छे से पैक कर दिया है, ऊपर से कवर कर दिया है। और इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे, इसके ऊपर एक वज़न रख देंगे और 10 मिनट तक इसकी जो आंच है, फ्लेम है, उसको मैं फुल रखूँगी। उसके बाद फिर एक तवा रख के, जिस पे हम रोटी बनाते हैं ना, वो तवा रख के मैंने रख दिया है। तो 20 मिनट तक मैंने रखा था। अब देखें, ये मैंने देखा बहुत अच्छे से स्टीम आ गई थी, लेकिन वो मैं खोलते खोलते अचानक से वीडियो बंद हो गया था, मुझे पता ही नहीं चला। तो फिर बहरहाल मेरी बिरयानी तो तैयार हो चुकी थी। तो फाइनल लुक जो है बिरयानी का वो आप देख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बिरयानी बनी थी। और देखिए एकदम गर्मा गर्म सर्व कर रही हूँ। आप लोग आइए, चलिए दस्तरखान पे बैठते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो फैमिली और दोस्तों में शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, अच्छा सा कमेंट दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर वीडियो आने वाली बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, ताकि हर वीडियो आपको फ्री में देखने को मिले। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह बहुत जल्द एक रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखें।